साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आज की ये साखी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए सुनते हैं आज की साखी। साध संगत जी, प्रांजल को सुबह देर से उठने की आदत थी, लेकिन एक दिन सुबह वो छः बजे उठकर चाय बनाने लगी। उसने पौधों को पानी दिया और अपने पिता को सुबह की सैर पर जाने के लिए जगाने के लिए आ गई। जब पिता ने अपनी बेटी प्रांजल को इतनी सुबह उठा हुआ देखा तो वो बहुत हैरान हो गई। घर के सभी लोग प्रांजल को बड़ी हैरानी से देख रहे थे। जब उन लोगों के सब्र का बांध टूट गया तो खुद ही प्रांजल ने सभी को जवाब दिया कि मेरे ससुराल में थोड़ी कोई होगा जो मुझे सुबह उठाएगा। साध संगत जी, प्रांजल की शादी होने वाली थी और उसकी शादी में तीन महीने का समय ही बाकी था, लेकिन प्रांजल की समझ में इतना परिवर्तन आ गया था। अपनी बेटी को बड़ा होता देख प्रांजल के पिता खुश भी थे और दुखी भी थे। प्रांजल की शादी हुई और वो अपने नए घर में आ गई। प्रांजल ने सोचा कि सुबह मेरी नींद नहीं खुलेगी, ये सोचकर वो पूरी रात सो ही नहीं पाई। अगली सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर प्रांजल अपनी पहली रसोई की तैयारी के बारे में सोचने लगी। उसने सोचा कि मैं क्या बनाऊं जो सभी को अच्छा लगे। अभी वो इसी कश्मकश में थी कि एक मीठी सी आवाज़ आई, प्रांजल तुम इतनी जल्दी क्यों उठ गई बेटा? जब प्रांजल ने पीछे मुड़कर देखा तो उसकी सास हाथ में शादी के हिसाब के कुछ पन्ने लिए खड़ी थी। प्रांजल की सास ने कहा, शादी की भागदौड़ में तुम कितना परेशान हो गई होंगी और फिर तुम्हें अपने मायके वालों की याद भी आ रही होगी। ऐसे में अगर तुम नींद पूरी नहीं करोगी तो तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। प्रांजल की सास ने हिसाब के पन्नों को मेज पर रखते हुए कहा। प्रांजल ने सोचा, ये क्या, मेरी सास तो बिल्कुल भी वैसी नहीं है जैसा मैंने सोचा था। मैं तो पिछले कितने ही महीनों से जल्दी उठने का अभ्यास कर रही थी, लेकिन यहाँ तो कुछ और ही हो गया। प्रांजल ने सोचा, मैंने पूरी पढ़ाई घर से दूर रहकर एक हॉस्टल में की, जिसकी वजह से मैं घर के कामों में उतनी कुशल नहीं थी जितना कि एक बहू को होना चाहिए।
प्रांजल के ससुराल में एक रिवाज था कि नई बहू एक रोटी बनाएगी, लेकिन आटा ज़्यादा गीला हो जाने की वजह से प्रांजल की बनाई गई रोटी उतनी गोल नहीं बनी जितनी कि बननी चाहिए थी। प्रांजल को डर भी लग रहा था और बुरा भी लग रहा था। मन ही मन प्रांजल अपनी माँ को कोस रही थी कि क्यों मेरी माँ ने मुझे डांट कर अच्छे से घर का काम करना नहीं सिखाया। अब सुबह की रस्म तो जैसे तैसे हो गई और उसके बाद घर के सभी सदस्यों के लिए खाना बनाने की तैयारी हो रही थी। प्रांजल भी रसोई में खड़ी समझने की कोशिश कर रही थी कि कुछ कोशिश मैं भी करती हूँ खाना बनाने की। तभी वहाँ पर एक आवाज़ आई कि प्रांजल, देखो आज मैं क्या-क्या बना रही हूँ। मटर पनीर की सब्जी, गाजर का हलवा और पराठे। प्रांजल ने जब ये सुना तो वो हैरान हो गई। सोचने लगी, अरे ये तो सब मेरी पसंद का खाना है। उसे समझ में नहीं आ रहा था। उसे लगा कि कहीं वो सपना तो नहीं ले रही। फिर उसे लगा कि नहीं, ये तो मेरी सासू माँ ही बोल रही हैं। प्रांजल के थोड़े सहमे हुए, थोड़े डरे हुए भावों को शायद उसकी सास ने जान लिया था। प्रांजल की सास अपनी बहू के पास आई और प्रांजल को बिठाकर कहने लगी कि शादी किसी लड़की की परीक्षा नहीं है, जहां कदम कदम पर लड़की को किसी परीक्षा में पास होने पर अंक दिए जाएं। तुम्हारी शादी केवल मेरे बेटे से नहीं हुई है। जितनी तुम्हारी खुशियों की जिम्मेदारी मेरे बेटे की है, उतनी हमारी भी जिम्मेदारी है। मैं तुम्हें इस घर में केवल काम करवाने, तुम्हारी खूबियों को परखने, तुम्हारी आज़ादी को छीनने या तुम हमारे लिए क्या-क्या बलिदान कर सकती हो ये जानने के लिए नहीं लाई हूँ। मुझे तो केवल एक दोस्त, एक साथी चाहिए जो मैं कभी कमज़ोर पड़ जाऊं तो मुझे संभाल सके। धागे का मुझे वो हिस्सा चाहिए जो घर के सारे मोतियों को प्यार और स्नेह की माला में पिरोए रखे। मैं नहीं मानती कि बहू को सुबह उठकर नहा धोकर पूजा कर लेनी चाहिए या उसे खाना बनाने में दक्षता हासिल होनी चाहिए। अगर बहू को कुछ आना चाहिए तो वो है प्यार करना परिवार से, छोटे-छोटे बदलाव से और सबसे ज़रूरी खुद से। हाँ, तुमने बिल्कुल ठीक सुना, जब तक तुम खुद से प्यार नहीं करोगे तुम खुश नहीं रह पाओगे। प्रांजल की सास ने कहा, ये शादी तुम्हारे सपनों की कुर्बानी नहीं है प्रांजल, ये तुम्हारे सपनों की उड़ान है। हम सब तुम्हारे साथ हैं, हर कदम, हर पल, हर समय। और आज हमारे परिवार के नए सदस्य का स्वागत हम उसकी बनाई हुए पसंदीदा खाने से कर रहे हैं।
और आज जब प्रांजल इन बातों को याद कर रही है तो उसकी शादी को दस साल हो गए हैं, लेकिन उसने अपनी शादी से जो सबसे अनमोल रिश्ता कमाया था वो था माँ। हाँ, वही सासू माँ जो अब प्रांजल की माँ बन चुकी है। प्रांजल ने ज़िंदगी में बहुत उतार चढ़ाव देखे, कभी पैसों की कमी, कभी पति से झगड़ा, कभी बच्चों की परेशानी, लेकिन आज भी वो मन से जुड़ी है अपनी सास से। हर पल वो यही कामना करती है, जब भी उसका बेटा बहू लेकर घर आए तो वो अपनी सास की जैसी सास बन सके, और अगर उनके जैसी नहीं बन पाएगी तो उनका अंश ही सही। साध संगत जी, समाज के कुछ हिस्सों में आज भी सास माँ बनने में विश्वास नहीं रखती, पर हमारी गुजारिश है कि जब भी हम किसी लड़की को घर में लाएं तो उस लड़की को उसकी कमियों के साथ स्वीकार करें। अपने बच्चों को गलतियों पर डांट कर भी तो हम उन्हें प्यार से सहलाते हैं ना, तो वही हमें बहू के साथ भी करना चाहिए। और आज की ये साखी उन सभी सासू माँ को समर्पित है जिन्होंने अपने प्यार, व्यवहार, सोच से एक सास की छवि को बदलने की कोशिश की और नारी को नारी का सम्मान करना सिखाया। साध संगत जी, उम्मीद करती हूँ कि आज की ये साखी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.